वेलकम टो फूचर यहाँ दोस्तों चैनल में आपका स्वागत है दोस्तों आज मैं आपके लिए लेका हूँ कि चोर्सी की हम धार कैसे लगाएंगे कोगी जोन से नए बच्चे इस फील्ड में वे बहुत दिक्कत आती है कि चोर्सी की सई धंते धार लगनी पाती हमें इसका लगाएंगे चोर्सी की धार लगाएंगे और इसका नैरेक्स का मेरे पास टोन भी है तो इसकी मदद से हम धार लगाएंगे चलो इसकी अन्बॉक्सिंग शुरू करते हैं सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और बैल ऐकन का बटन दमाएं हमारी लेटेश वीडियो सबसे पहले देखने के लिए चलिए दोस्तों इसकी अन्बॉक्सिंग करते हैं दोस्तों बैक सेड में आपके दिखा देतों कितने एंगल में लगानी कितनी डिगरी में लगानी है यह नहीं बकैदा दे रखा सारा और दोस्तों यह मेडिन तेवान की है और मैं इसका आपको प्राइज भी बताऊंगा और बीच में आपने वीडियो स्किप निकरनी है ठीक है याम इसकी ओपनिंग करते हैं यह देखें- दोस्तों इदर की तरफ तो हमारी ते खाति है ठीक है अंदर की तरफ हमारी चोर सी आती है यह नंकर हमारी तेक मिल्स हाएं गाइगी इसमें धोें ट hardly चप् यह दोनों चीज़े लगती निसात में यह चलता है और यह बी काफी अच्छा है इन्होंने बना रखा ना तो इसमें जंग लगता है और ठीक है बड़ा हाई टेमपर का यह देखा और यह दो यह दो पूरा बकैदा इसका बता रखा बे कितनी डिगर पर लगानी है तो इस ए इसके अंदर करती है चोर्सी आप अपनी तेक करेंगे तो धीली नहीं पड़ती एकदम टाइट हो जाती है अब हम बात करते हैं नैरेक्स की यह हमारे पर स्टोन है नैरेक्स कंपनी का यह चक रिपब्लिक देश का यह ठीक है यह दोस्तों थोड़ा सा कोस्टली है यह मेरे आके दिखाऊंगा किस तरीके से हम इसकी धार लगाएंगे दोस्तों इसका आपको प्राइज भी बिताऊंगा इसका प्राइज कितना है यह बलकि छोटा पांच इंची मुझे बड़ा चाहिए था आट इंची को मिला नहीं मुझे दोस्तों मैंने इसकी अन्बोक्सिंग क यहां से हमने इसको यह से अगर 30 की रखनी है तो हमें 30 mm के क्रीव निकालना पड़ेगा यह से यह मैंने इसके मोटा मोटा निशान लगा लिए आपको लगा के दिखाता हूं या फुट्टे की मदद से भी नाप सकते हो यहां से 30 mm तो आप ऐसे यह भी बना सकते हैं यह दे पर लेगा तो इसी तरिके से जविंसी हमारी तेक होती है दो इंची के जैसे उपर की तरफ इसे में तयका आएगी अगर मुझे 30 डिगरी का Governor यह यह श्म्व का क्रीव यहां से निकालना पढ़ेगा 38 mm क्री मुझे निकालना पड़ेगा यह होगा 38 mm के बाद हम क्या करेंगे इसको टाइट कर लेंगे अच्छी तरीके से यह 38 mm निकालना पड़ेगा अगर मुझे 25 डिगरी के रखनी है तो 50 mm निकालना पड़ेगा यान की बिल्कु प्रफेक्ट आएगा यान की धार एक तो एक तो ऐसे है जोंसे ने बच्चे आता है जब धार लगाते ना यह दो उंगलियां नीचे रख लेते हैं इसके यह रख ली तो उनको पता नहीं लगता यह उंगलियां भी साथ में घिस्ती रहती है या तेक को मैं इससे क्या होता है तेक की यह हमारी होती है गोल हो जाती है इसमें क्या होगा हम जब इसको ऐसे ऐसे करके चलेंगे तो यह बिल्कु सीधे रहेगी ना तो ऐसे आएगी ना ऐसे आएगी यह बिल्कु राइट एंगल में यह देखिए यह बिल्कु राइट एंगल में में मे दोस्तों दार लगाने से पहले मैं आपको बता दूं हम अपनी चोर्षी को भांदे के किस तरीके से स्कंजी के अंदर तो दोस्तों यह में वी वने वेश्के इसके अंदर खांचे में फ़स जाती है दोनों तरफ है ठीक है तो हम भांदने के लिए यह मैंने 40 mm पर लगा लिय निशान को कि मुझे 25 डिगरी का इसका वैबल चाहिए जोंसा कंप्रीन दे रखा और इसकी मदद से हमें इसको टाइट कर लेंगे यह दिखे और पूरे इच्छी तरीके से बिठा लेनी है आपने कि यह देखें और इसक्रू के मदद से इसको टाइट कर लेंगे हो अगर आपको डिगरीका ऐसे नहीं पता लगता भूल जाते हो तो इस पर आप SET करके भी कर सकते हो जुरुरी नहीं इस पर पड़ अयसे करना तरह तर予सी तरीके से ही कर सकते हो यह जोंता मेरे पाउस्ट अंच इुंसे मुझे 10 इंची का मुझाना ता यह हैं नहीं कैसे हम करेंगे दोस्तों किसी कारपेंटर भाई को अगर परचेज करने हैं तो मैं दोनों का इनका प्राइज आपको बता देता हूं यह अठारा सो की है और यह नेरेक्स कंपनी का वर्ल्ड का सबसे नंबर स्टोन है इससे बड़िया को स्टोन नहीं है यह हमें पड़ता है 23 रपेगा अगर मैंने यह परचेज किया है एमजोन से जाके आप परचेज कर सकते हो नीचे मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगा एमजोन से आपको नबर नज़रा रहा होगा यहां जाके आंप कर सकते हो दोस्तों धार लगने की बारी आ चुकी है आपने क्या करन तो ज्यादा बेश्ट जाएगा क्योंकि यह नीचे सरमेक है तो हम क्या करेंगे स्टोन को पहले गीला कर लेंगा अच्छी तरीके से क्योंकि जितना पानी पीना होगा पी लेगा यह को अभी पहली बार मैंने चालू किया यह यह हो गया हमारा तो अब हम इसके उपर ऐसे दूसर इस तरीके से हमने इसको करना है और यह देखिए जोंसे हमारा वील भी है सेंटर में यानिकी पूरी पत्री कवरिंग होता है यह किनारे पर कर दिया फिर भी पूरा हमारा कवर हो रहा है यह देखिए इसमें यह नहीं होगा कि आपका यह गोल हो गई के कम बढ़ती ह हो गई अब हम थोड़ से इसके उपर पानी डाल लेंगे कर रहे हैं को कि हमारी इतनी इस्तमाल होगी उसके बाद क्या करेंगे जैसे हमने दस वार इदर की तरफ घिर दिया तो मैसे इसको पत्री को ऐसे कर लेंगे क्योंकि हमारे दोनों बराबर के होने चाहिए नहीं तो एक तरफ का घिर जाएगा एक तरफ का मोटा रह गाए इसको पर फिर हम पानी फेक लेंगे या फोम का टुकड़ा भी रख सकते हो फिर यह हमने हाथ यहां रखने है यह देखे अब तक यह धार रहती है यह देखो पठा यह बिल्कुल एक जैसा आया यानि कि यह नहीं कि को ना गोल हो गया यह हो गया कि दोस्ते ही हमारा पूरा पठा गेश चुका यह देखे कितनी शांदर आब इसमें बाला आ गया परली तरफ से करेंगे वाइट वाली की तरफ से यह देखे दोस्ते इसमें यानि कि रगनी कि यह खाती है कई वर बच्चों के होता है यह धारे ना यह उंगलिया खा जाती कि इसम और इस प्रेशन चाहिए से खाला अंदगे में इसको ऋ झाले फेले-ताइनय के वाइव यह तो इससे कैसे आगे अ हाइओ कैसे कर लएंगे अनल फिर इस घरले दोस्तों यह देखो यह मैंने ब्रीक तरब से भी कर दी बिल्कुल यह देखे कितना एकदम आगे अब बाला इसका है इसको हमें खोलना पड़ेगा बाले के लिए तो हम इसको उटा करके रखड़ेंगे जब हम बैक से रखड़ेंगे दोस्तों यह बिल्कुल इसके साथ मिलाकर रखनी यह देखिए इसके उपर बाला आएगा यह देखिए अब आपको नजर आएगा दोस्तों यह हमारा फैनल हो चुक है यह देखिए धारिश की कैसे लगी है हम आपको थोड़ से इसपर चला के दिखाते हूं लकड़ यह देखिए लगते सारी एकदम गोली की तरह जागी यह देखिए यह देखिए यह दोस्तों यह कम्पलीट होगी आपने धार देखिए एक कितनी असानी से जुन से नें बच्चे इस फील्ड में आते लगा सकते हैं और दोस्तों कमेंट बोक्स में यह मत बोलना कि मैं आपको सिखा रहूं जितना मैं ने सीखा उतना सिखा रहूं बाकि बाकि जितनी नोलेज है उतना आप लोगों को बता देता हूँ बाकि अगर आपका अपना दिमाग हो तो उस तरीके से भी आप कर सकते हो और दोस्तों ये आपको वीडियो कैसी लगी अच्छी लगी चैनल को लाइक करना सब्सक्राइब करना साथ में बेल आइकन का बटन बाकि ऑनल में भ्या अच्छी अच्छी में प्डिव आप लोगों के ईनी competitive झाल झाल झाल